हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप बहुत ही अच्छे होंगे और अपनी अपनी लाइफ में अच्छा कर रहे होंगे। तो ये वीडियो जो है काफ़ी दिनों बाद मैं लेके आया हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे, और इसमें मैं आपको अपने अगले 10 से 15 सालों का मेरा क्या प्लान है investment के ऊपर और मेरा करंट में portfolio का क्या परफॉर्मेंस है, इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं जो मेरा mutual fund का portfolio अभी फाइव लाख नाइनटीन थाउजेंड पे पहुंच चुका है और धीरे धीरे इसमें मैं लमसम अमाउंट भी ऐड कर रहा हूँ। अभी मेरे को यहाँ पे पंद्रह हज़ार रुपये और लमसम ऐड करना है। बाकी जो तीस हज़ार रुपये की sip चल रही है वो मेरी कंटिन्यू है, बिकॉज़ अभी पंद्रह हज़ार मैं इसलिए लगा रहा हूँ, मेरा आईटीआर का जो पैसा था, इनकम टैक्स रिटर्न जिसको हम बोलते हैं, वो वापस आया था, तो इसलिए मैंने ये जो है लमसम उसमें investment कर दिया है। तो एक बार मेरे mutual fund portfolio पे थोड़ी सी नज़र मार लेते हैं। मेरा जो सबसे अच्छा फंड जो है परफॉर्म कर रहा है वो है क्वांट स्मॉल कैप, और दूसरे नंबर पे है अपना निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप। लेकिन हालांकि investment इनमें मेरी उतनी नहीं है जितनी बाकी फंड्स में है। जैसे एसबीआई स्मॉल कैप में आपको लग रहा होगा कि मैंने ज़्यादा अमाउंट डाल रखा है, और ये मैंने इसलिए डाल रखा है क्योंकि as a long term investor I feel that कि एसबीआई जो है थोड़ा सा ज़्यादा भरोसेमंद है मेरे लिए। बाकी हर किसी का अपना अपना प्रोस्पेक्टिव हो सकता है इसको लेके। उसके बाद H D F C small cap में लगा रखा है, एक्सिस स्मॉल कैप में लगा रखा है और क्वांट स्मॉल कैप में लगा रखा है, ठीक है। तो आपको डिफरेंस यहीं पे नज़र आ जाएगा। अगर मैं इसको रिटर्न वाइज अगर शो करूं तो किसी पे मेरे को फोर्टी परसेंट आ रहा है, किसी पे forty two, forty four, fifty two जो आ रहा है वो सिर्फ स्मॉल कैप पे जो है क्वांट के पे आ रहा है। उसके बाद फोर्टी एट परसेंट जो है निप्पॉन इंडिया पे आ रहा है। अगर आप लॉन्ग टर्म की बात करते हो जैसे दस साल की, तो आपको कहीं ना कहीं निप्पॉन इंडिया जो है बेस्ट लगेगा, क्योंकि अमाउंट जो है दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार बीस में ही शिफ्ट हुआ है स्मॉल कैप में। उसके पहले डेप्ट फंड था। तो इसकी हिस्ट्री अगर आपको जाननी है तो आप कमेंट कर सकते हैं, इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो जो मैं लेके आ सकता हूँ। उसके बाद नीचे चलते हैं। देखिए मैं थोड़ा सा जो है अपना टैक्स बचाने के लिए दो फंड में invest करता हूँ, ये S B I long term equity और क्वांट का E L S S fund है, जिसको बोलते हैं equity लिंक सेविंग स्कीम्स। इसमें आपको डेढ़ लाख तक की छूट मिल जाती है सेक्शन एट्टी सी के अंडर, ठीक है। उसके बाद चलते हैं अपना कुछ मेरे पास इंडेक्स फंड है। पिछले दो तीन सालों से देखा जाए तो इंडेक्स फंड को बीट करते आ रहे हैं अपने mutual fund, लेकिन अगर मैं हिस्टोरिकल डाटा में जाऊं थोड़ा सा लॉन्ग टर्म में, पिछले दस से पंद्रह साल में, तो बहुत सारे mutual fund ऐसे हैं ऑन एन एवरेज आप एट्टी परसेंट मान के चल सकते हैं जो अपने बेंच मार्क को बीट नहीं कर पाते। तो इसलिए मैंने ये जो है इंडेक्स फंड में लगाना अपना पैसा शुरू कर दिया है, ठीक है। देखो अभी ये थोड़ा सा करंट में investment है इसलिए पाँच परसेंट दिखा रहा है।
और जो पुराने investment हो चुके हैं दो साल से ऊपर, मैंने एक अक्टूबर 2022 को जो है शुरू किया था अपना म्यूचुअल फंड investing का जो सफ़र है। और अभी तक आपको पता चल गया होगा कि कौन कौन से नए फंड है कौन कौन से पुराने फंड है। अगर मैं इसमें लेके चलता हूँ आपको करंट में इन्वेस्टेड में तो कुछ चार पाँच फंड हैं जो अभी रिसेंटली ऐड हुए हैं। टाटा स्मॉल कैप अभी आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छा करेगा, इसलिए मैंने इसको ऐड कर लिया है। ऐसा नहीं है कि बाकी फंड अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगे, लेकिन मेरे को जो है अपना ज़्यादा से ज़्यादा पैसा स्मॉल कैप में रखना था और मैं डाइवर्सिफाई जो अपने portfolio को जो कर रखा है इसलिए अभी आप देख के, देख सकते हो कि अभी 39.46 का एक्स I R आ रहा है और 37 परसेंट का टोटल रिटर्न जो है चल रहा है, ठीक है। तो आने वाले 10 से 15 साल में मेरा जो टारगेट है वो है सबसे पहले एक वन सी आर करोड़ कर जो है अचीव करना, उसके बाद इसको डबल करूँगा अगले छः साल में, ठीक है। और अभी मैं आपको लेके चलता हूँ हाँ, थोड़ा सा इस साइड में जहाँ पे ये दिखा देता हूँ कि अभी जो मेरी एज है ट्वेंटी फाइव है और मैं थर्टी सिक्स का जो मेरा है रिटायरमेंट प्लान ऑलरेडी कर चुका हूँ। तो सर्विस में मैं दिखा सकता हूँ कि मैं अभी प्रेजेंट में जो मेरा जॉब करता हूँ मैं उसमें कितना साल से जो है लगा हुआ हूँ। तो अभी मेरा सातवां जो है रनिंग है और मैं टोटल अठारह साल जो है अपनी जॉब जो है कंटिन्यू करना चाहता हूँ। हालांकि ये नंबर थोड़े ऊपर नीचे हो सकते हैं, अगर मार्केट ने अच्छे रिटर्न दिए तो हो सकता है कि जो वन सी आर है वो मेरा जो 2035 की जगह इकतीस में ही मैं अचीव कर लूँ। हालांकि मैं investment बहुत ही अग्रेसिव तौर पे करता हूँ। मैं अपने सेविंग्स सेविंग्स का ना लगभग जैसे अभी फॉर्मूला है कि थर्टी परसेंट आपको invest करना चाहिए और सत्तर परसेंट जो आपको खर्च करना चाहिए, तो मेरे केस में उल्टा है, मैं सेवेंटी परसेंट invest करता हूँ और थर्टी परसेंट जो है उसमें अपना खर्चा और सेविंग जो है रखता हूँ। तो उसके बाद चलते हैं, जैसे अभी मैंने एज का अपना लगा दिया है कि मैं थर्टी सिक्स में रिटायर होना चाहता हूँ, जब मेरी जॉब है जो अठारह साल की कंप्लीट हो जाएगी और ईयर चल रहा होगा टू थाउजेंड थर्टी फाइव, तो उस टाइम मेरे पास एक करोड़ का समथिंग कुछ होगा। और इसमें मैंने अपने गोल्स जो है वो ऐड नहीं किए हैं। इसके अलावा मेरे पास एक घर होगा जिसकी कीमत होगी लगभग पचास के समथिंग। ये मैं अभी आने वाले आठ से दस सालों में इसको क्या है अचीव करूँगा। और गाड़ी मैंने पहले ही ले चुका हूँ तो उसकी ईएमआई जो है अगले तीन सालों के यानी कि उसकी ईएमआई सत्ताईस तक मेरे को भरनी है। उसके बाद उसकी ईएमआई जो है ख़त्म हो जाएगी। और उसके बाद जो आपको देख रहा होगा, देखो यहाँ पे मैंने अमाउंट इन्वेस्टेड भी बढ़ा दिया है ईएमआई ख़त्म होते ही, तो जो है नंबर्स जो हैं थोड़े से यहाँ से आपको अग्रेसिव लगेंगे। तो ये हो गया मेरे म्यूचुअल फंड का थोड़ा सा फ्यूचरिस्टिक प्लान जो आप बोल सकते हो। अभी बात करता हूँ आने वाले टाइम में कौन कौन से फंड हैं जो मैं हटाऊंगा, कौन कौन से फंड हैं जिनमें और ज़्यादा मैं एग्रेसिवली invest करूँगा। तो देखिए जैसे जैसे मेरा portfolio बड़ा होता जाएगा, मैं इसमें से थोड़ा सा स्मॉल कैप से स्मॉल कैप से थोड़ा सा मिड कैप की तरफ शिफ्ट होऊंगा, क्योंकि जैसे जैसे आपका कॉर्पस जो है बड़ा होता जाता है तो आपको रिस्क लेने की जो आपकी एबिलिटी है वो थोड़ी थोड़ी कम होनी चाहिए।
हालाँकि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो रिस्क और बढ़ा देते हैं क्योंकि उनको और ज़्यादा अच्छे नंबर अचीव करने हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि जैसे पचास लाख के ऊपर अगर आपका portfolio पहुँच गया तो आपको थोड़ी सी एक अपने रिस्क को मैनेज करते हुए थोड़ा चलना चाहिए। सॉरी, मैंने सी आर लिख दिया है। पचास लाख के अगर आप ऊपर जाते हो तो आपको थोड़ा सा रिस्क जो है कम करना चाहिए। आपको थोड़ा सा लॉन्ग टर्म जो सॉरी अपने लार्ज कैप फंड होते हैं उनमें ज़्यादा invest करना चाहिए। तो इस वीडियो में, आज की वीडियो में इतना ही। अभी नेक्स्ट वीडियो जो आएगी उसमें काफ़ी अच्छे अच्छे टॉपिक्स जो हैं कवर करेंगे हम। अपनी ये सीरीज़ जो है mutual fund portfolio रिवील की दोबारा से शुरू करेंगे और मैं बताऊंगा आपको ज़्यादा से ज़्यादा सेविंग्स करने के क्या मेथड होते हैं, ठीक है। आप ज़्यादा से ज़्यादा सेविंग्स कैसे कर सकते हैं, उसके बाद अपने एक्सपेंसेस को निकाल के इसमें से ज़्यादा से ज़्यादा investment कैसे कर सकते हैं। और आने वाले टाइम में जो टाइम है, जैसे स्मॉल कैप काफ़ी ट्रेंडिंग चल रहे हैं, इनसे भी छोटा एक फंड जिसको आप माइक्रो कैप बोल सकते हो वो भी काफ़ी अच्छा फंड है। तो स्मॉल कैप से उसमें भी कोई शिफ्ट होना चाहता है, कोई माइक्रो से स्मॉल कैप में शिफ्ट होना चाहता है, तो इस सब के ऊपर हम धीरे धीरे आने वाले टाइम में चर्चा करेंगे। तो अभी मेरा जो चैनल है वो एक हज़ार सब्सक्राइबर के बहुत ही करीब है, तो आप अगर हो सकता है तो प्लीज़ चैनल को subscribe करके वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन भी दबा, दबा दें चैनल का, ताकि आपको जो लेटेस्ट अपडेट है वो जल्दी से जल्दी मिलते रहें। तो आज के लिए इतना ही। Thank you friends.